हेलो फ्रेंड्स, हम देख रहे थे अपनी industrial pharmacy first, B pharmacy fifth semester, और यहाँ पर बात करें तो हमारी जो है यूनिट सेकंड चल रही थी। अब यूनिट सेकंड में जो हमारा टैबलेट वाला चैप्टर चल रहा था, इसमें बस एक टॉपिक बचा था, quality control test. तो आज की वीडियो में हम इस पूरे टॉपिक को Cover करेंगे और हमारी जो टैबलेट वाला चैप्टर है वो एकदम कंप्लीट हो जाएगा। ये चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे हर पर्पज़ के लिए, अंदर रियल लाइफ में भी देखा जाए, इंडस्ट्रियल ले लो या इंटरव्यू वगैरह ले लो या कैसे भी। तो इसकी जो प्रीवियस वीडियोज़ वगैरह हैं वो आपने नहीं देखी, आप जाके जो है चेकआउट जरूर कर लेना। तो इंडस्ट्रियल की कंप्लीट प्लेलिस्ट की जो लिंक होगी वो आपको नीचे मिल जाएगी, उसमें आप जाइए और चेकआउट कीजिए, आपको सारी इंडस्ट्रियल की वीडियोस मिल जाएंगी, टैबलेट वगैरह के भी, बाकी और सब्जेक्ट की भी इसी तरह आपको वीडियोस मिलेंगी। और बाकी website वगैरह पे आप विजिट कीजिए नोट्स वगैरह के लिए, और telegram group को आप ज्वाइन कर लीजिए, जिससे आपको मतलब सारा कुछ जो है मिलता रहे, अपडेट्स वगैरह मिलते रहें। और website है carewell pharma डॉट इन। तो जो भी इन सबकी यूजफुल लिंक्स हैं वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी, आप नीचे जाइए, चेकआउट कीजिए और जाके सारा कुछ एंजॉय कीजिए। चलिए बात करते हैं, तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा quality control test. अब इसको समझते हैं हम क्या होता है कैसे। तो पहली बात तो ये समझो कि ये जो हमारी चीज़ है ये एग्जाम में हमारी बहुत ज़्यादा आती है, क्योंकि ये एक मतलब इंपॉर्टेंट, आपने देखा होगा थर्ड सेम में माइक्रोबायोलॉजी और भी टॉपिक में इवैल्यूएशन वाला पार्ट हमारा बहुत ज़्यादा आता है। और जो हमारे ये quality control test वाला पार्ट है, इसी को हम जो है evaluation of tablet भी बोलते हैं और tablet evaluation parameter भी बोलते हैं। तो किसी भी नाम से आपके लिए एग्जाम में आ सकती है और एक मच मोर इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये हमारा। तो अब समझते हैं कि आखिर ये हमारा होता क्या है। तो देखो सिंपल आप एक फंडा समझो, जैसे मान लो आपके घर में कभी कोई गेस्ट वगैरह आते हैं, देखो ये नॉर्मल चीज़ें हर घर में होती है। तो कभी कोई गेस्ट वगैरह आता है तो हम क्या करते हैं, हम उन्हें कुछ सर्व करते हैं, मतलब कोई चाय नाश्ता पानी ठंडा मीठा कुछ ना कुछ हम उनको देते हैं। और मान लो आप लोगों ने कॉफ़ी बनाई या खाना बनाया, मैं अपनी देता हूँ एग्जाम्पल। तो जब हम उनको ये चीज़ मतलब जब सर्व करेंगे, यानी कि जब हम उनको देने जाएंगे तो पहले हम टेस्ट करते हैं या खुद चेक करेंगे कि वो चीज़ हमारी ठीक बनी है कि नहीं। मान लो आपने कॉफ़ी बनाई या चाय बनाई, तो पहले हम ये चेक करेंगे कि चाय जो हमारी बनी है उसमें मीठी ज़्यादा तो नहीं हो गई, कम मीठी तो नहीं है, पत्ती कितनी डली है, दूध कैसा है, ज़्यादा पानी वाली तो नहीं हो गई। तो इन सब बातों का ध्यान रखते हुए हम किसी भी जो अपना गेस्ट होता है उसको हम ये चीज़ें जो है देते हैं, क्योंकि हमको पता है भाई अगर उसे अच्छी नहीं मिली तो बाहर जाके बुराइयाँ करेंगे कि भाई उनके घर गए उन्होंने चाय तक ठीक से नहीं मिलाई, पानी वाली चाय बना दी। तो ये सब बातें आप लोगों ने ज़्यादातर सुनी होंगी। तो यहाँ पर जब हम किसी गेस्ट को, हम मतलब आप समझ रहे हो किसी गेस्ट को मात्र हम जो है खाना या कॉफ़ी चीज़ें दे रहे हैं, उस कंडीशन में हम उन चीज़ों को इतनी बार चेक कर रहे हैं वो ठीक बनी है कि नहीं। तो यहाँ तो सवाल हमारी टैबलेट का है, मतलब नहीं समझे, चलिए समझते हैं, परेशान मत हो, बस सिंपल देखते जाओ। जैसे मान लो हमने कोई टैबलेट वगैरह बनाई, तो टैबलेट जब बनी तो हमारी मार्केट में जाएगी, मार्केट में जाएगी तो मार्केट में जाके हमारे पेशेंट वगैरह लोग उसको खरीदेंगे, उसका यूज़ करेंगे और हमारी बॉडी के अंदर जाएगी। अब बॉडी के अंदर जाना, कोई भी चीज़ अगर जा रही है तो इसका मतलब वो एक सेंसिटिव केस हो जाता है, और उस कंडीशन में अगर उस चीज़ में कोई भी खराबी होगी तो वो हमारी बॉडी में भी नुकसान पहुंचा सकती है, समझ रहे हैं ना। तो इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि जो हम टैबलेट बना रहे हैं वो हमारी बॉडी में कोई नुकसान ना पहुंचाए। तो इसके लिए हम उस टैबलेट को इवेल्युएट करते हैं या फिर हम बोल सकते हैं चेक करते हैं कि वो टैबलेट हमारी ठीक बनी है कि नहीं। जैसे हम यहाँ कॉफ़ी या चाय दे रहे थे तो उससे पहले हमने चेक की कि वो मीठी सही है कि नहीं है, देखने में कैसी लग रही है, दूध ज़्यादा कम तो नहीं है। तो ये सब बातों का ध्यान रखते हैं। उसी तरह हम जो है जब अपनी टैबलेट बनाते हैं तो उसमें भी हम एक एक बात का ध्यान रखते हैं कि टैबलेट हमारी एकदम फर्स्ट क्लास बन रही है कि नहीं बन रही है। तो बस यही चीज़ हमारी कहलाती है यहाँ पर एवेल्यूशन वाली। अब एक सवाल आता है कि आखिर हम इवेल्युएट करते क्या हैं भाई, टैबलेट हमारे सामने तो हम इवेल्युएट क्या करेंगे? तो देखो सिंपल कुछ बातें मैं बता देता हूँ, वैसे तो आप आगे समझते जाएंगे कैसे हम क्या करने वाले हैं। तो जैसे मान लो स्टेबिलिटी हो गई, कोई टैबलेट हमारी बनी तो वो जैसे एक्सपायरी डेट तक हमारी जीवित रहेगी, जिंदा रहेगी, कहीं शहीद तो नहीं हो जाएगी बीच में टैबलेट। तो इन सब बातों का ध्यान रखते हैं। फिर उसकी स्ट्रेंथ देखते हैं मजबूत है कि नहीं है टैबलेट, क्योंकि आपको पता है टैबलेट इधर से उधर जाती है तो उस पर मैकेनिकल स्ट्रेंथ भी लगती है, थोड़ा बहुत फोर्स भी लगता है, और थोड़े बहुत कभी जेब में रखी है भाई दब गई बैठ गई तो कहीं वो टूट तो नहीं जाएगी, खराब तो नहीं हो जाएगी। तो इन सब बातों का जो है ध्यान रखते हैं। टैबलेट का साइज शेप कैसा है और डिफेक्ट तो नहीं है कोई, जो हमने इतने सारे डिफेक्ट पढ़े थे। फिर अमाउंट ऑफ ड्रग, यानी कि आपको पता है जो टैबलेट के अंदर हमारी क्या होते हैं, एपीआई होते हैं और हमारे एक्सीपिएंट होते हैं। तो जो हमारा एपीआई है वो हमारा कहीं कम तो नहीं है, कहीं ज़्यादा तो नहीं है। इन सब बातों का हमको जो है ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि दोनों ही कंडीशन में हमारी ये चीज़ जो है नुकसान पहुंचा सकती है। तो ये सारी की सारी बातों को हम जो है यहाँ पर जो है चेक करते हैं, ठीक है, सिंपल सी बात है। फिर अगर आपने अगर सिलेबस सही से देखा होगा तो उसमें हमारी दो चीज़ें थी, मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे यहाँ आप देखोगे एक हमारा था इन प्रोसेस और एक हमारा था फिनिश्ड प्रोडक्ट है। तो इसका मतलब क्या था, तो देखो सिंपल है, जैसे मान लो हमने कोई भी टेस्ट परफॉर्म करेंगे तो सबसे पहले हम टैबलेट को बनाते हैं। जैसे हमने फाइन पाउडर लिया, उसके ग्रेनुल्स बनाई, वहां से हमने कोई टैबलेट बनाई। तो ये जो प्रोसेस है ये हमारी इन प्रोसेस है, यानी कि जब हम कोई चीज़ बना रहे थे, ठीक है, तो उस दौरान भी हम चाहते हैं कि हमारी जो एक एक चीज़ है उसकी टेस्टिंग अच्छे से हो, जिससे हमारी टैबलेट जो है ठीक बने। यानी कि टैबलेट बनने के बाद टेस्ट अलग है, लेकिन ये टैबलेट बनने से पहले के टेस्ट है। तो ये हमारे टेस्ट अगर ठीक से होंगे तो हमारी टैबलेट बढ़िया बनेगी। अब इसमें क्या क्या चेक करते हैं, तो जैसे फिजिकल प्रॉपर्टी, केमिकल प्रॉपर्टीज क्या हो गई, फिर इसकी फ्लो प्रॉपर्टी, क्योंकि फ्लो प्रॉपर्टी अच्छी होगी तो मिक्सिंग अच्छी होगी, प्रोडक्शन अच्छी होगी। इसके अंदर हमारी क्या आती है, कैर्स इंडेक्स हो गया, हॉस्नर रेशियो हो गया, एंगल ऑफ रिपोज हो गया। तो आपको अगर याद हो तो ये सारी की सारे फंडे हमने जो अपने preformulation वाले पार्ट में पढ़े थे, जो हमारी यूनिट फर्स्ट थी और जिसको हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो इसलिए यहाँ पर इन प्रोसेस में आपने देखा होगा और लोगों को भी, तो उन्होंने इतना ज़्यादा इसको मतलब नहीं पढ़ा क्योंकि इसको हम फर्स्ट सेम में पढ़ चुके हैं, फर्स्ट यूनिट में। अब हमारा सेकंड फंडा आता है फिनिश्ड प्रोडक्ट। तो भाई इसमें फिनिश्ड प्रोडक्ट क्या है, टैबलेट है। तो अब हमको जो है टैबलेट के ऊपर यहाँ पे जो है टेस्ट करने की टैबलेट हमारी ठीक बनी है कि नहीं बनी है। तो इसके लिए हमारे जो है दो तरह के टेस्ट हमें दिए गए हैं, एक हमारा ऑफिशियल टेस्ट आता है, एक हमारा आता है नॉन ऑफिशियल टेस्ट। वैसे तो दोनों ही तरह के टेस्ट हमारे लिए वैल्यूएबल हैं, दोनों ही मान्य हैं, लेकिन सिंपल ऐसे समझो, ऑफिशियल मतलब जो हमारे एकदम स्टैंडर्ड है, इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग ए टू जेड सारी चीज़ें मिलती हैं। नॉन ऑफिशियल मतलब थोड़े से नॉन स्टैंडर्ड है, जिसको हम लोग खुद से भी कर लेते हैं बिना किसी मतलब इतने मतलब वो नहीं होते हमारे लिए रूल्स रेगुलेशन, हम ऐसे ही खुद से कर लेते हैं। तो ये हमारे स्टैंडर्ड है, ये हमारे नॉन स्टैंडर्ड नॉन ऑफिशियल वाले। एग्जाम्पल के लिए समझो, जैसे क्रिकेट आपने देखा होगा तो इंटरनेशनल में ए टू जेड सारे रूल्स होते हैं कि भाई कहीं भी बाउंड्री से बाहर जाएगी छक्का और इधर चौका, इस तरह आपने देखा होगा। लेकिन जब हम गली क्रिकेट करते हैं या अपने कहीं पे खेलते हैं तो उसमें हम क्या रूल बना देते हैं, जैसे मान लो कहीं पर कोई जगह बंद है या मान लो कहीं खेत है या कुछ भी है, तो हम कहते हैं कि अगर उसमें गई तो भाई बॉल खोएगी, तो जो बॉल बॉल खो गई तो भाई क्या होगा यहाँ पर, तो उसको मतलब वहाँ आउट है। मतलब आप ऐसे समझो हम अपने रूल खुद के बना लेते हैं। कैसे बना लिए, पीछे के रन नहीं होंगे और भाग कर कोई रन नहीं लेगा, या हम कह देते हैं भाई लेफ्ट साइड के नहीं है, ऑफ ऑफ है, राइट ऑफ है। और एक और सबसे महंगा रही है जिसका बल्ला उसकी बैटिंग। तो यहाँ पर ये सब अपनी मर्जी से कर लेते हैं। और यहाँ हमारे क्या है इंटरनेशनल, लेकिन भाई गेम दोनों में हो जाता है, ये आप भी जानते हो, वैल्यूएबल दोनों ही है, निर्णय हम दोनों का ही अच्छे से करते हैं। तो इसी तरह होते हैं हमारे official, non official, official standard, non official, non standard, लेकिन काम के दोनों हैं, यूज हमारे दोनों होते हैं। तो इसी तरह से हमारे यहाँ पर जो है टेस्ट है, नॉन ऑफिशियल में टोटल हमारे पाँच टेस्ट हैं और ऑफिशियल में टोटल हमारे यहाँ पर चार टेस्ट है। एक दो कम ज़्यादा हो सकते हैं, वो आप यहाँ पे देख लेना, बाकी वैसे ठीक है सारा कुछ। नॉन ऑफिशियल में पांच टेस्ट हमारे आते हैं, general appearance, size and shape, thickness test, hardness test, friability test. और जो हमारे ऑफिशियल है इसमें हमारे चार टेस्ट आते हैं, weight variation, content uniformity, dissolution test and disintegration test. अब इसके अंदर जो ये दो टेस्ट हमारे हैं, dissolution test और डिसइंटीग्रेशन टेस्ट, आपको पहले ये वाला पढ़ना होगा डिसइंटीग्रेशन, then आपको dissolution. तो ये टेस्ट हमारे दोनों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एग्जाम वगैरह में डायरेक्टली जो है इन पर क्वेश्चन पूछा गया है। जैसे तो आपका डायरेक्टली क्वेश्चन बन सकता है quality control, लेकिन एग्जाम में कई बार जो है इन दोनों के ऊपर भी क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा गया है, तो इसलिए इनको आपको बहुत ही ज़्यादा फोकस से और ध्यान से जो है समझना है। तो चलिए समझते हैं एक एक करके। पहले हम समझेंगे नॉन ऑफिशियल को, then हम समझेंगे ऑफिशियल को। पहला हमारा टेस्ट आता है जनरल अपीयरेंस। तो देखो अपीयरेंस वर्ड से आप क्या समझते हो? अपीयरेंस मतलब होता है कोई चीज़ हमारी देखने में कैसी है, यानी कि उसका रंग, रूप, शेप, साइज, ये सब चीज़ें मतलब वो देखने में कैसी लग रही है, अच्छी लग रही है कि नहीं लग रही है। तो यही चीज़ें हमारी कहलाती है जनरल अपीयरेंस। अब इसमें हम करते क्या है, तो जैसे लेट करो हमारी ये टैबलेट बनी है। अब अगर ये टैबलेट इस तरह की आपको मतलब अभी ठीक लग रही होगी, डायग्राम थोड़ा ठीक बनाए, लेकिन मान लो अगर ये टैबलेट हमारी इस तरह की होती तो लोग तो इसको टैबलेट मानते ही नहीं, लोग कहते हैं भाई ये टैबलेट थोड़ी है, ये तो कुछ और ही है। तो यहाँ पर आपने देखा कि देखने से मतलब हम उसको बता पा रहे हैं कि वो चीज़ हमारी टैबलेट है या नहीं है। आप देखकर ही सारे काम करते हो, कोई भी चीज़ कैसी है। तो यहाँ पर अगर कोई चीज़ हमारी देखने में अच्छी नहीं है तो उस चीज़ को हम क्या कर देते हैं, यहाँ पर फेल कर देते हैं। सेम फंडा यहाँ पर होता है जनरल अपीयरेंस टेस्ट में कि यहाँ पर हम क्या करते हैं, किसी भी टैबलेट को हम देखकर पता लगाते हैं कि वो हमारी कैसी है, वो हमारी एलिगेंस है कि नहीं है। अब एलिगेंस का मतलब क्या होता है कि वो चीज़ हमारी देखने में अच्छी होनी चाहिए। अब ऐसा क्यों है, तो देखो सिंपल सा फंडा है यहाँ पर कि अगर मान लो कोई हमारी टैबलेट है वो हमारी देखने में अच्छी नहीं लग रही है तो पेशेंट उसको खाने में थोड़ा मतलब इतराते हैं, भाई हम नहीं खाएंगे, कैसी बुरी सी टैबलेट है, हमको कैसे खिला रहे हो, उल्टी हो जाएगी हमको, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, ऐसी है। और वहीं कोई मान लो एकदम बढ़िया फर्स्ट क्लास टैबलेट है, उसके ऊपर कोटिंग हो रही है और रंग रूप में अच्छी लग रही है, चिकनी भी हाथ में पकड़ने में, तो लोग उसको बड़े आराम से खा लेंगे। तो इसका यहाँ पर फर्क पड़ जाता है। एक देसी एग्जाम्पल समझो, आप समझो कपड़े लेने गए आप, तो आप जैकेट वगैरह ले रहे हो या कोई भी आप सूट वगैरह ले रहे हो, तो वहां पर आप उसको पहन के देखोगे, ट्राई करोगे, या वैसे भी अपने ऊपर अपना रख के देखते हैं, अगर वो अच्छा लगेगा तभी आप उसको खरीदोगे, अगर अच्छा नहीं लगेगा तो आप उसको नहीं खरीदोगे। सेम फंडा है कि वो चीज़ हमारी देखने में क्या होनी चाहिए, अच्छी होनी चाहिए।
और इंडिया में इसका मतलब एक और रोल होता है हमारा आइडेंटिफिकेशन में। अब आपको पता होगा कैसे, तो देखो हमारे जो गांव वगैरह में या जो भी हमारा मोस्टली एरिया वहाँ पे आपने देखा होगा आ, कभी कोई गोली खाते हैं, गोली बोलते हैं टैबलेट को वहाँ पर, तो कैसे कहते हैं, बेटा वो लाल वाली गोली दे दो, बेटा वो छोटी वाली गोली, पतली वाली गोली, पीली वाली गोली, लाल वाली, हरी वाली। तो इस तरह हमारी टैबलेट की जो रूपरेखा यानी कि टैबलेट जो हमारी उसकी अपीयरेंस है उसी के आधार पर हम जो है टैबलेट की पहचान बना लेते हैं और इससे हमारी बहुत ज़्यादा टैबलेट बिकती है। आपने देखा होगा कभी मतलब आपने कभी देखा हो गांव वगैरह क्षेत्र में, तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा नॉर्मल होती है, ठीक है। तो इससे हम क्या कर सकते हैं, एलिगेंस अच्छी होनी चाहिए और ये हमारी आइडेंटिफिकेशन में भी हेल्प करती है। तो ये हमारी होती है जनरल अपीयरेंस, अगर वो देखने में अच्छी लग रही है तो हम उसको पास करेंगे, अच्छी नहीं लग रही तो हम उसको फेल करेंगे। अब इसके अंदर हमारी क्या क्या चीज़ें आती हैं, तो एक हमारा आता है साइज, यानी कि वो कितने साइज़ की है, शेप उसका कैसा है। अब शेप आपको पता था क्या क्या हो सकता है, वाई कॉन्वेक्स, सर्कुलर या फ्लैट। तो इस तरह के शेप है, जैसा लिखा है वैसा शेप है तब तो ठीक है, नहीं है तो वो फेल हो जाएगी। कलर भी हमारा देखा जाता है कौन कलर की है, ऑर्डर भी और टेस्ट। ये आपकी कुछ ऑर्गेनोलेप्टिक प्रॉपर्टीज में आ जाते हैं, ये आप जानते हैं ऑर्गन के द्वारा, सेंस ऑर्गन के द्वारा जो चीज़ हम पता लगाते हैं वो हमारी ऑर्गेनोलेप्टिक होती हैं, तो उसमें ये ऑर्डर टेस्ट आ जाते हैं। फिर सरफेस टेक्सचर, ये भी हमारा उसमें आता है, मतलब देखने में उसकी बनावट कैसी है। तो ये सारी चीज़ों को आप पहले से ऑलरेडी जानते हैं। फिर हमारे यहाँ पे सेकंड आती है साइज एंड शेप, और फिर थर्ड हमारी आती है थिकनेस। तो इन दोनों को आप ऐसे देख लो, लेट करो आपके पास कोई मतलब टैबलेट है तो उसका साइज़ कितना है। जैसे मान लो अगर ये आपकी टैबलेट यहाँ पर दिख रही है तो यहाँ से लेके यहाँ तक इसका ये साइज़ कैसा है और दूसरे इसकी थिकनेस कितनी है, तो इनको भी हमको जो है चेक करना पड़ता है, मतलब ये हमारी ठीक है कि नहीं, कहीं कम ज़्यादा तो नहीं है, ठीक है। तो ये भी हमारे चेक करने पड़ते हैं। तो इसके लिए हमारा यहाँ पर एक होता है वर्नियर कैलिपर, आपको इस तरह का दिख रहा होगा, ये एक पैमाना होता है, इस डबल शेड में मतलब होता है। ये आपको लैब वगैरह में भी मिल जाएगा, कभी आप बोलना आपको टीचर लोग दिखा देंगे। तो इसमें क्या होता है, देखो यहाँ पर ये आगे पीछे होता रहता है, स्लाइडिंग होती रहती है। तो बस इसके बीच में हम क्या करते हैं, अपनी टैबलेट को फंसाते हैं और यहाँ से हम देख लेंगे कितने एम mm की है कि नहीं है, और इसको हम बाद में जो अपना मैच करेंगे। मैच कैसे करेंगे वो मैं आगे आपको बता दूंगा। फिर हम देखते हैं यहाँ पर थिकनेस, ये हमने देख लिया, मतलब साइज देख लिया। थिकनेस देखनी हो तो बस हम क्या करेंगे यहाँ पर इसको थोड़ा ऐसा करेंगे और टैबलेट को हम थोड़ा वाइड रेंज में जो है इसमें फंसा देते हैं, फिर देखते हैं हमारा ये कितना काम का है कितना नहीं है। तो इस तरह हम जो है उसकी थिकनेस और उसके साइज वगैरह को हम यहाँ पर जो है आइडेंटिफाई कर लेते हैं सारा कुछ। और शेप मैंने आपको बता दिया, वाई कन्वेक्स फ्लैट, तो इन चीज़ों में हम यहाँ कर लेते हैं। तो इस तरह हम जो है इन चीज़ों को यहाँ पर फाइंड आउट करते हैं। अब सवाल आता है कि हम इसको मिलाएंगे कहाँ से, भाई कोई स्टैंडर्ड भी तो होगा। तो यहाँ पर हमारे स्टैंडर्ड होते हैं मोनोग्राफ। मोनोग्राफ कहाँ पर, हमारे आईपी में, यानी कि इंडियन फार्माकोपिया में कुछ हमारे मोनोग्राफ प्रेजेंट होते हैं। अब बहुत लोग जो है वो मोनोग्राफ नहीं जानते, तो आप देसी भाषा में समझ लो क्या होता है। तो लेट करो कि आपको मैगी वगैरह बनानी, मान लो एग्जांपल सबसे बेस्ट है। तो यहाँ पर जो इसकी रेसिपी है, रेसिपी मतलब मैगी को किसी को बनानी तो कैसे बनानी, तो उसके लिए सबसे पहले पानी उबालेगा, गर्म करेंगे, मैगी डालेंगे, फिर ये मसाले वसाले ये सब मतलब टोटल फन रखा कि ए टू जेड सारी नॉलेज हमारी इस मैगी के बारे में लिखी है, और ये भी लिखी है कि उसका टेस्ट कैसा लगता है बाद में, तो सारी बातें लिखी है। इसी तरह का सेम फंडा हमारे यहाँ पर प्रेजेंट होता है। फर्क क्या होता है यहाँ पर, कि यहाँ मैगी ना होके हमारी दवाइयों के बारे में लिखी होती है, यानी कि मान लो कोई टैबलेट के बारे में लिखी है, टैबलेट या फिर और कोई हमारी अदर प्रिपरेशन होगी, तो उन सब की प्रॉपर डिटेल्स हमारी मोनोग्राफ में लिखी होती है कि उस चीज़ को हम कैसे बनाते हैं, कैसे ऐसे करते हैं, कैसे उसको आइडेंटिफाई करेंगे, कैसे इवेल्युएट करेंगे, ए टू जेड सारी चीज़ें आपको जो है यहाँ पर इस मोनोग्राफ के अंदर लिखी हुई मिल जाती हैं। तो इसमें कुछ स्टैंडर्ड वैल्यू भी लिखी होती है, जैसे मान लो आपने पैरासीटामोल बनाई तो इसकी मान लो आपको मिला है ढाई एम एम, मतलब इसकी थिकनेस होनी चाहिए, और लेट करो यहाँ पर आपने लिख दिया पाँच एम एम या फिर दस एम एम, पाँच से दस एम एम आज की लेंथ होनी चाहिए। तो ये आपको यहाँ पर स्टैंडर्ड वैल्यू मिल गई। तो अब बस आपका क्या करना है, यहाँ पे आप इसको चेक करेंगे और इस चेक करके आप यहाँ पर इसको जो है इसके साथ मिलाएंगे। अगर वो ठीक मिल रही है तो हमारी टैबलेट पास है, नहीं मिल रही तो टैबलेट को आप फिर से जो है वापस भेजेंगे चेक करने के लिए। अब यहाँ पर एक चीज़ हमें दी है, प्लस माइनस फाइव परसेंट का वेरिएशन दिया है। अब इसको समझो ये प्लस माइनस फाइव परसेंट का वेरिएशन क्या होता है, कैसे होता है। ये चीज़ आपके आगे भी काम आएगी, इसलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो लेट करो एग्जाम्पल के लिए मैं ले लिया, आ, कोई चीज़ हमारी 500 सौ एम जी की है और उसमें बोला कि जब हम इसको टेस्ट करेंगे तो इसके प्लस प्लस माइनस फाइव परसेंट का मतलब वो दिए छूट। तो पहले हम इस 500 सौ एम जी का पाँच परसेंट निकालेंगे और इस इसका पाँच परसेंट कितना होगा 500 सौ एम जी का ट्वेंटी फाइव एम जी होगा। तो बस हमको क्या करना है, 500 में से पहले माइनस ट्वेंटी फाइव कर देंगे तो हमारा कितना हो जाएगा फोर सेवेंटी फाइव, और यहाँ पे हम माइनस कर देंगे तो प्लस कर देंगे पाँच सौ पच्चीस एम जी। यानी कि यहाँ पर देखा जाए तो वेरिएशन के लिए एक हमारे यहाँ लिमिट बन गई 475 से 525 तक। तो अब कोई जो हमारा ड्रग होगा वो इन दोनों के बीच में ही वेरी करना चाहिए। अगर वो इससे कम होता है या इससे ज़्यादा होता है तो वहाँ पर हमारा जो ड्रग है वो फेल हो जाएगा, और अगर यहाँ के बीच में रहता है तो हमारा ड्रग पास हो जाएगा। तो इस तरह आप समझे कि कोई भी हमारी वेरिएशन क्या कहलाती है। तो बस यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर जो वेरिएशन दी है थिकनेस में प्लस माइनस फाइव परसेंट, यानी कि जो हमारी यहाँ स्टैंडर्ड वैल्यू है उससे पाँच परसेंट कम और पाँच परसेंट ज़्यादा तक होगी तो चल जाएगी। अगर इससे कम ज़्यादा मतलब और ज़्यादा होती है तो वो हमारी टैबलेट फेल हो जाएगी। तो इस तरह ये सारा का सारा फंडा हमारे यहाँ पर चलता है। तो तीन आप समझ गए। चौथा हम यहाँ पर समझते हैं अपना हार्डनेस टेस्ट। अब आपको अगर नाम से समझ आ रहा है, हार्डनेस मतलब होता है कठोरता, यानी कि कोई भी चीज़ है वो हमारी कितनी सॉलिड है, यानी कि वो कितनी हमारी कठोर है। अब ये हमारा जरूरी क्यों होता है, तो देखो यहाँ पर हमको पता होगा जब हम कोई टैबलेट वगैरह बनाते हैं तो ये हमारी डाई है, ये हमारी पंचिंग मशीन है, इसके बीच में हम पाउडर भरेंगे, इसको यहाँ पंच करेंगे और हमारी यहाँ टैबलेट जो है बनके तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पर जब हम इसको पंच करते हैं तो हमको जो है एक प्रेशर की जरूरत होती है, और यही प्रेशर हमारा डिसाइड करता है कि कोई टैबलेट हमारी कितनी ज़्यादा हार्ड बनेगी या कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बनेगी। अब इसमें प्रॉब्लम क्या आती है, तो देखो अगर कोई हमने यहाँ प्रेशर अप्लाई किया, हमारी टैबलेट बनी, अगर वो हमारी ज़्यादा हार्ड बन गई तो ज़्यादा हार्ड बनेगी तो वो हमारी इजीली डिसइंटीग्रेट नहीं होगी। मतलब कैसे समझो, मान लो आपने कोई टैबलेट है, आपने खाई हुई, आपके पेट में गई, तो पेट में जाके उस टैबलेट का टूटना भी तो ज़रूरी है। जब वो टैबलेट हमारी टूटेगी तभी तो हमारे पेट में जाके वो डिजॉल्व होगी, तभी तो हमारे जाके जाके असर करेगी, और अगर वो टैबलेट नहीं टूटेगी तो भाई असर नहीं दिखाएगी। तो यहाँ पर इसी चीज़ को हम डिसइंटीग्रेट होना बोलते हैं। और अगर कोई टैबलेट हमारी ज़्यादा हार्ड बन गई, यानी कि ज़्यादा कठोर बन गई, तो वो पेट में जाके भी टूटेगी नहीं। तो इसलिए हमको ये डिसाइड करना है कि हमारी कोई टैबलेट ज़्यादा हार्ड ना बने।
अब एक शर्त आती है, मान लो कोई टैबलेट हमारी ज़्यादा सॉफ्ट बन गई, तो अगर कोई सॉफ्ट बन गई तो हमारी वो जल्दी टूट जाएगी। अब आपको पता है कि जब हमारी पैकिंग ही होती है, आप सिंपल ले लो तो एक छोटा बॉक्स होता है जिसमें हमारे दस मतलब इस तरह के पत्ते लगे होते हैं, मतलब पूरा एक हमारा होता है जिसके अंदर हमारी पंद्रह या बीस या दस दस टैबलेट होती हैं। फिर ऐसे हमारे और ज़्यादा बॉक्स होते हैं और एक बड़े बॉक्स में रखे जाते हैं, बॉक्स एक के ऊपर एक रहते हैं, मतलब यहाँ कहीं ना कहीं हमारी टैबलेट के ऊपर थोड़ा सा वजन आता है, थोड़ा सा वेट आता है। अगर वो टैबलेट हमारी ज़्यादा सॉफ्ट होगी तो वो हमारी ब्रेक हो जाएगी, यानी कि पहले ही टूट जाएगी, खाने से पहले ही टूट जाएगी, तो यहाँ पर टैबलेट हमारी खराब हो जाएगी। तो यहाँ पर आप क्या समझे, हम ये समझे कि जो हमारी टैबलेट बनती है उसमें जो हम कंप्रेशन करते हैं, यानी कि जो प्रेशर बनाते हैं वो हमारा इतना होना चाहिए कि हमारी बेस्ट टैबलेट बने, ना तो ज़्यादा हार्ड हो और ना ज़्यादा सॉफ्ट हो। तो इन दोनों को मेंटेन करके हम कोई भी टैबलेट है उसका हम यहाँ पर जो है जनरेट करते हैं। तो उस चीज़ों को फाइंड आउट हम करते हैं इस हार्डनेस टेस्ट के द्वारा। तो हम इसमें दो चीज़ें पता लगाते हैं, एक तो मैकेनिकल स्ट्रेंथ जो मैंने आपको बता दिया, अगर ज़्यादा सॉफ्ट हो गई तो टूट जाएगी। दूसरा हमारा होता है क्रशिंग स्ट्रेंथ। क्रशिंग स्ट्रेंथ मतलब क्या है कि एक ऐसा प्रेशर जो हमको किसी टैबलेट को तोड़ने के लिए चाहिए। अब भाई इतना प्रेशर अगर हम मतलब जितना हमको तोड़ने के लिए चाहिए उतने से अगर हम ज़्यादा कर देंगे तो भाई वो टैबलेट हमारी क्या होगी, पेट में जाके टूटेगी नहीं। तो इसलिए हमको ये सब चीज़ें निकालनी पड़ती है। तो इसके लिए हमारे पास दो टेस्टर प्रेजेंट होते हैं, एक हमारा होता है मॉनसेंटो हार्डनेस टेस्टर, एक हमारा होता है फाइजर हार्डनेस टेस्टर। अब समझो कैसे क्या होता है। तो देखो यहाँ पर आपको ये पूरी इसकी दिख रही होगी कंस्ट्रक्शन क्या है, यहाँ एक स्क्रू है, ये इस तरह का पूरा बॉक्स है, यहाँ पर एक स्केल लगा हुआ है, यहाँ इंडिकेटर है, और ये आपको दिख रहा होगा ये स्पिंडल है, और ये एक इसका मतलब लोहे की वो चीज़ है, और यहाँ बीच में हम टैबलेट को फंसाते हैं, फिर हम इस स्क्रू को यहाँ से टाइट करेंगे, कसेंगे। अब जब ये टाइट होगा तो स्पिंडल हमारा ऊपर जाएगा, एक मिनट, और स्पिंडल जब ऊपर जाएगा तो टैबलेट हमारी इसके साथ टकराएगी, तो इस और इसके बीच में क्या होगा, टैबलेट के ऊपर एक प्रेशर जनरेट होगा, और जिस प्रेशर पर हमारी ये टैबलेट टूट जाती है वो प्रेशर इसका क्या हो जाता है हमारा हार्डनेस टेस्ट, मतलब वो प्रेशर को हम नोट डाउन कर लेते हैं और उसी प्रेशर के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर जो है अपना फाइंड आउट करते हैं। सेम फंडा हम फाइजर में करते हैं। फाइजर हमारा एक प्लास की तरह होता है, यहाँ पर हम इसको रखेंगे, इससे कैलकुलेट दबाएंगे, अगर ये प्रेशर हमारा जितना मतलब टूट जाए उसको हम नोट डाउन कर लेंगे। फिर क्या होता है, फिर हम इस जो हमारा ये प्रेशर निकला इसको वही सेम फंडा जो मैंने आपको बताया था कि हमारे जो मोनोग्राफ है, आईपी है, उन सब में हमारी स्टैंडर्ड वैल्यू है, तो उसके साथ हम इसको मैच करते हैं। अगर ये हमारा ज़्यादा मतलब उसके बराबर नहीं होता तो हम टैबलेट को वापस भेज देते हैं फिर से बनाने के लिए, और अगर ये हमारा पास कर जाता है तो हम फिर आगे बढ़ाते हैं अपनी टैबलेट को। तो इस तरह हम जो अपने किसी भी हार्डनेस टेस्ट को यहाँ पर अप्लाई करते हैं, ठीक है। तो ये हमारा हो गया। पांचवें नंबर पर हमारा आता है यहाँ फ्राई एबिलिटी टेस्ट। अब ये फंडा क्या होता है, फ्राई एबिलिटी टेस्ट को आप यहाँ समझो। तो देखो पहली बात यह है कि ये टेस्ट हमारा अनकोटेड टैबलेट के लिए होता है, यानी कि ऐसी टैबलेट जिसके ऊपर कोई कोटिंग वगैरह नहीं होती, फिल्म कोटिंग शुगर कोटिंग नहीं होती। अब आप लोगों ने एक चीज़ देखी होगी, कभी आपने हाथ में जैसे टैबलेट वगैरह पकड़ते हो तो कई बार क्या होता है, हमने आपने इस टैबलेट को हाथ में पकड़ा तो यहाँ पर आपके सफ़ेद सफ़ेद सा पाउडर या चूना सा लग जाता है, मतलब उस पाउडर जो टैबलेट है उसका हल्का फुल्का पाउडर क्या हो रहा है आपको छुट के आपके हाथों पर लग रहा है। तो देखा जाए तो ये एक तरह से हमारी टैबलेट की इनस्टेबिलिटी है, यानी कि वो टैबलेट का जो पाउडर है वो सही से बाइंड नहीं है, वो छुट रहा है। तो यहाँ पर हम इस चीज़ को यहाँ पर चेक करते हैं फ्राइबिलिटी टेस्ट है कि कोई भी पाउडर है कोई भी हमारी टैबलेट है उसमें से कितना पाउडर हमारे यहाँ पर छूट रहा है, ठीक है। पहला ये हमारा हो गया यहाँ पर। दूसरा, हम उस टैबलेट की फिजिकल स्ट्रेंथ को भी चेक करते हैं, यानी कि जो हमारी टैबलेट है वो कितनी ज़्यादा मजबूत है। जो मैंने आपको हार्डनेस टेस्ट में बताया वही सेम फंडा है कि वो टैबलेट हमारे वजन सह पाएगी, हैंडलिंग और इन चीज़ों को सह पाएगी कि नहीं। तो ये दोनों चीज़ें हम क्या करते हैं अपने फ्राई एबिलिटी टेस्ट के अंदर यहाँ पर चेकआउट करते हैं। अब कैसे करते हैं, तो उसके लिए हमारा यहाँ पर एक अपरेटस आता है जिसका नाम यहाँ पर क्या है, रोसे फ्राइबलेटर। तो इस तरह का हमारा देखने में होता है, इससे हम समझते हैं। देखो ये हमारा पूरा का पूरा सिस्टम है, मोटर वगैरह अंदर लगी हुई है और यहाँ पर ये मोटर है तो ये हमारा रोटेट करता है इस तरह से, और यहाँ रोटेशन आपको दिख रही होगी तो इस तरह से हमारा ये पूरा एक पेन समझ लो, और ये हमारा ग्लास का बना होता है, यानी कि ट्रांसपेरेंट होता है, यानी कि इसके अंदर कुछ भी रखा होगा वो हमको दिखाई देगा। अब हम करते क्या है, तो हम पहले लेते हैं बीस टैबलेट। आपको याद रखना क्या ली हमने यहाँ पर ली अपनी ट्वेंटी टैबलेट, और ट्वेंटी टैबलेट जो हमने ली उसका हम पहले करेंगे इनिशियल वेट, यानी कि बीस की बीस टैबलेट को हम यहाँ पे वेट कर लेंगे। फिर हम इन टैबलेट को क्या करेंगे, एक एक करके इसके अंदर यहाँ पर हम भर देते हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको हम स्टार्ट कर देंगे। अब ये स्टार्ट कैसे होता है, तो ये हमारे 25 आरपीएम यानी कि एक मिनट में 25 बार ये चीज़ हमारी घूमेगी और 4 मिनट के लिए हम इसको घुमा दें, यानी कि टोटल हमारे जो है 100 राउंड लगेंगे। और जब 100 राउंड हमारे कंप्लीट हो जाते हैं उसके बाद हम इस टैबलेट को क्या करते हैं, बाहर निकाल लेते हैं। और जब हमारी ये टैबलेट के बाहर आ जाएगी फिर से हम जो है इसका वेट यहाँ पर करते हैं। अब देखो सिंपल सा फंडा है, ये हमारा इनिशियल वेट है, ये फाइनल वेट है। अब जो हमने यहाँ प्रोसेस की, जो 100 राउंड लगे, अगर इस बीच में ये वाली प्रॉब्लम होगी, यानी कि जब हमारे ये पाउडर छूट रहा था तो यहाँ पर अगर पाउडर छूटेगा तो कुछ ना कुछ हमारी जो टैबलेट है उनका यहाँ पर वजन कम होगा, ऑब्वियसली बात है भाई, वजन यहाँ पर कम होगा। दूसरा फंडा, अगर मान लो वो टैबलेट हमारी फिजिकली स्ट्रेंथ नहीं होंगी तो यहाँ पर वो टैबलेट आपस में टकराएंगी, इसकी वॉल से टकराएंगी, तो यहाँ पर उनकी क्या होगी, ब्रेक डाउन भी हो सकती है। तो यहाँ पर भी अगर कोई टैबलेट मान लो, अगर उसका मान लो ये कैप है, ये मान लो हमारी पेन है और इसमें क्या हुआ, मैंने अभी वेट किया, अब मान लो इसका कुछ पार्ट यानी कि ये कैप मान लो छुटकर हमारा गिर गया या टूट गया, अलग हो गया, तो अब ये कैप का थोड़ा सा सही लेकिन वेट तो कम होगा, ऑब्वियसली बात है। तो यहाँ पर जो फाइनल वेट आएगा वो हमारा क्या आता है, थोड़ा सा कम आता है, क्योंकि अगर उसमें ये प्रॉब्लम होगी तो यहाँ पर हमारी चीज़ें जो है छूटती हैं और टूट जाती हैं, ठीक है। तो अब हमको क्या करना है, हमको बस इसी को इसी के साथ मैच करना है कि हमारा इनिशियल वेट से फाइनल वेट हमारा कितना निकला और हमारे जो पाउडर कंटेंट था यहाँ से वो कितना ज़्यादा छुट गया। अगर ये हमारा रेंज से, रेंज हमारी कितनी होती है, जीरो पॉइंट फाइव से सिर्फ एक परसेंट तक हमारा ये वेरी करना चाहिए। तो अगर ये एक परसेंट से ज़्यादा हमारा वेट यहाँ पर लॉस हो जाता है तो हमारा ये टेस्ट फेल हो जाता है, और अगर लॉस नहीं होता इतना तो हमारा ये टेस्ट जो है पास हो जाता है। तो इसके लिए एक फॉर्मूला भी दिया है, आप यहाँ लिख सकते हो, ये हमारा फ्राइबिलिटी टेस्ट फॉर्मूला, या आप लिख सकते हो वेट परसेंटेज वेट लॉस। तो यहाँ पर पहले हमारा इनिशियल वेट, फिर final weight upon initial weight into hundred. यहाँ जो भी वैल्यू निकलेगी उस वैल्यू को हम यहाँ पे क्या करेंगे, वो वैल्यू हमारी एक परसेंट से ज़्यादा हमारी वेरी नहीं करनी चाहिए जो हमारी इनिशियल वेट थी उससे, समझे। तो ये चीज़ हमारी यहाँ कहलाती है फ्राइबिलिटी टेस्ट, और इसके लिए भी चीज़ें हमारी सब लिखी हुई हैं, आप चाहो तो आईपी वगैरह में ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी।
बाकी अगर आपको इसका रिजल्ट समझना हो तो एक एग्जांपल समझ लो। लेट करो, जब हमने इनिशियल वेट लिया था तो हमारा 100 ग्राम था, फिर हमने फाइनल लिया तो फाइनल हमारा मान लो यहाँ पर हमारा आ गया 99.5 ग्राम। तो हमको एक परसेंट की वेरिएशन चाहिए तो 100 ग्राम का एक परसेंट कितना हो गया, एक ग्राम। तो यहाँ पर हमारा 99 से लेके और 101 ग्राम के बीच में अगर चीज़ वेरी करती है तो हमारा ये टेस्ट पास होगा, नहीं करती तो फेल हो जाएगा। तो अगर हमारा 99.5 ग्राम वेट आता है फाइनल तो ये चीज़ हमारी पास होगी, लेकिन अगर नाइन्टी से कम जैसे नाइन्टी आ गया तो हमारी ये चीज़ क्या हो जाएगी, यहाँ पर फेल हो जाएगी, ठीक है। तो इतना हमारा ये यहाँ पर जो है वेरी करता है, ठीक है। तो I hope आप लोग ये फ्राइबिलिटी वाला सिस्टम पूरा समझ गए होंगे। अब हमारा यहाँ छठा नंबर का आता है वेट वेरिएशन, या इसको हम बोल सकते हैं यूनिफॉर्मिटी ऑफ वेट। तो ये भी सिंपल ज़्यादा देखो इसमें क्या होता है, जैसे मान लो हमारी टैबलेट बनती है, आपको पता है 20 22 मतलब बहुत ज़्यादा बनती है हज़ारों की संख्या में। तो हर टैबलेट में हमारा जो वेट होता है वो थोड़ा थोड़ा वेरी कर जाता है। मान लो ये हमारी एक ग्राम की है, ये डेढ़ ग्राम की हो गई, ये तीन ग्राम की, दो ग्राम की, चार ग्राम की। तो इस तरह हमारी जो टैबलेट है उनका वेट थोड़ा थोड़ा डिफरेंस हो जाता है। आपको पता है भाई बनता है सारा कुछ परफेक्ट तो होता नहीं है, तो उसी वेरिएशन को हम यहाँ पता लगाते हैं और अगर वेरिएशन ज़्यादा होता है तो हमारी जो टैबलेट का जो है वो हमारी फेल हो जाती है और टैबलेट हमारी वापस फिर से भेज दी जाती है। तो इसके लिए कैसे क्या होता है ये आप समझो। तो इसके लिए हम यहाँ पर जो अपनी 20 टैबलेट को सिलेक्ट करते हैं रैंडमली। मान लो एक ग्रुप ऑफ बच्चे, मतलब बहुत सारी टैबलेट है, आपने वहाँ से 20 टैबलेट उठा ली। अब उन 20 टैबलेट का आप क्या करोगे, एक एक करके इंडिविजुअली वेट करोगे पहले, ठीक है। आपने सबका कर लिया, फिर आप उन सबका एवरेज वेट एवरेज करके यहाँ पे निकाल लोगे, एवरेज वेट निकाल लिया। फिर आपको क्या करना है, जो हमारे ये एवरेज निकला इससे आपको इंडिविजुअल टैबलेट को क्या करना है, मैच करना है, मैचिंग करनी है कि कितना हमारा आ रहा है कितना नहीं आ रहा है। अगर ये वेरिएशन मतलब मान लो ये हमारे जो एवरेज इनका, मान लो ये हमारी एक एक ग्राम की सारी टैबलेट है, तो ये वन ग्राम, ये मान लो जीरो पॉइंट नाइन ग्राम, ये वन पॉइंट जीरो वन ग्राम, इस तरह हमारी सबकी आई है। अब ये मान लो एवरेज हमारा अगर वन ग्राम आ गया, मतलब ये हमारे इसके बराबर है लगभग, तो हमारी टैबलेट पास हो जाएंगी। ऐसा नहीं होता तो हमारी टैबलेट फेल हो जाएंगी। तो इसके लिए ये आपको पता होगा ये हमारे ऑफिशियल टेस्ट है, तो इनके लिए हमारी यहाँ पर वैल्यू गिवन है। जैसे आपको पहले गिवन नहीं थी, यहाँ आपको गिवन है। तो देखो क्या होता है, average weight of tablet according to USP यानी कि यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया, और ये आईपी यानी कि इंडियन फार्माकोपिया। तो इसको हम समझ लो, मतलब एक ही चीज़ है, इसके अकॉर्डिंग समझे तो अगर जो हमारी टैबलेट है वो हमारी 80 mg से छोटी है, यानी कि आपको पता है छोटी टैबलेट होती है तो वहाँ पे वेरिएशन का थोड़ा सा ज़्यादा टाइम हो जाता है। तो अगर कोई टैबलेट हमारी 80 mg से कम या उससे कम की है तो वो हमारी 10% डेविएशन को यहाँ पर जो है बचा सकती है। अब मैंने आपको बता दिया था वेरिएशन कैसे हमारा होता है, तो सिंपल सा फंडा है, वही वाला 500 है तो 525 और 500 इस तरह से हम इसको निकाल सकते हैं। तो अगर 80 mg या उससे कम का कोई हमारी टैबलेट है तो वहाँ 10% तक वेरिएशन अलाउ है। कोई टैबलेट 80 से ऊपर और 250 तक का तो उसमें 7.5% तक अलाउ है, और कोई टैबलेट अगर हमारी 250 mg से ऊपर की है तो वहाँ सिर्फ 5% हमारा जो है वेरिएशन अलाउ है। तो ये हमारे यहाँ आईपी के अकॉर्डिंग है, और सेम फंडा हमारे यहाँ यूएसपी के लिए थोड़ी वैल्यू यहाँ पर ज़्यादा है। तो इस तरह आप इन चीज़ों को यहाँ पर नोट डाउन कर लेना, चेक कर लेना, बाकी कहानी आप समझ गए होंगे कैसे होता है हमारा वेट वेरिएशन।
अब हम पास और फेल कैसे करते हैं, तो देखो यहाँ पर हम टोटल जो जितनी भी टैबलेट हमने 20 टैबलेट ली, तो वहाँ पर हमारी जो रेंज है इसके अंदर सारी बिलोंग करें। अगर हम दो टैबलेट की मतलब यहाँ छूट देते हैं, केवल दो टैबलेट ऐसी हैं जो हमारे इस रेंज के बाहर जा सकती हैं, अगर दो से ज़्यादा टैबलेट बाहर जाती हैं तो हमारे ये पूरा का पूरा बैच फेल हो जाएगा। फिर हम क्या करेंगे, वापस भेजेंगे कि भाई टैबलेट में कोई कमी है, आप फिर से जो है इस टैबलेट को बनाओ, ठीक है। तो ये सारा फंडा होता है। फिर हमारा सेवंथ आता है कंटेंट यूनिफॉर्मिटी। अब ये क्या चीज़ है, तो देखो हमारी कोई टैबलेट है, आपको पता है दो चीज़ों से मिलकर बनी कोई भी हमारी टैबलेट है, एक हमारी एपीआई है, एक हमारे एक्सीपिएंट है। तो कोई हमारी टैबलेट है वो इस एपीआई यानी कि एक्टिव इंग्रेडिएंट को कितना अपने अंदर रखती है, वो चीज़ हमारी कहलाती है कंटेंट यूनिफॉर्मिटी। अब जैसे आपको बताया, यही मैंने आपको बताया, इतनी सारी ये हमारी ट्वेंटी टैबलेट है, तो हर टैबलेट के अंदर हमारा मान लो ये मान लो 300 mg वाली हमारी कोई टैबलेट है, 300 mg हमारे ड्रग का अमाउंट होगा, तो हर टैबलेट में हमारा 300 mg, किसी में 290 होगा, किसी में 280 होगा, किसी में 310 होगा, तो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत वेरी कर जाता है हमारे ये कंटेंट जो एक्चुअल में एपीआई होगा। तो उसी चीज़ को हम यहाँ पर जो है चेक करते हैं इस कंटेंट यूनिफॉर्मिटी टेस्ट में। अब कैसे करना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर अपनी थर्टी टैबलेट लेंगे और उसमें से पहले हम क्या लेंगे, दस टैबलेट को उठाएंगे। अब उन दस टैबलेट का हम यहाँ करते हैं ऐसे। अब ऐसे आपको अगर याद हो तो ऐसे के अंदर हम क्या करते हैं, कोई भी हम जो चीज़ है, मान लो टैबलेट है, उसको हम इंडिविजुअली एनालाइज करेंगे पूरा का पूरा। अब इसके लिए हम यहाँ पर you UV spectroscopy की हेल्प ले सकते हैं। इस प्रोसेस में क्या करते हैं, कोई भी हमारी टैबलेट है उसके अंदर हम पता लगाते हैं कि कितना हमारा ड्रग प्रेजेंट है, कोई हमारा सॉल्यूशन है उसके अंदर भी हम पता लगाते हैं कि कितना हमारा ड्रग जो है प्रेजेंट होता है। तो ये हमारी कुछ प्रोसेस होती है, तो इनके थ्रू हम क्या करेंगे, इंडिविजुअली एक एक टैबलेट को ऐसे करेंगे। अब उसके बाद यहाँ पर क्या दी गई है इन्होंने शर्तें, तो जो पहली हमारी नौ टैबलेट होंगी उनमें इन्होंने अलाउ किया है कि प्लस प्लस और माइनस फिफ्टीन परसेंट का वेरिएशन है, यानी कि वो टैबलेट में जो हमारा ड्रग कंटेंट है वो ड्रग कंटेंट या तो एट्टी फाइव परसेंट हो या उससे ऊपर हो या फिर एक सौ पंद्रह परसेंट और उससे कम। तो इस तरह से हमें यहाँ वेरिएशन मिल गया। और जो हमारी दसवीं टैबलेट है उनके लिए उन्होंने प्लस माइनस ट्वेंटी फाइव परसेंट की यहाँ पर राहत दे दी, छूट, यानी कि वो टैबलेट में जो ड्रग कंटेंट है वो सेवेंटी फाइव परसेंट से ऊपर होना चाहिए और वन ट्वेंटी फाइव परसेंट से कम होना चाहिए, क्योंकि ड्रग कंटेंट कम हो या ज़्यादा हो नुकसान तो करेगा ही करेगा। अब एक एग्जांपल मैंने आपको समझा दिया, जैसे मान लो यहाँ पर हमने ले ली कोई तीन सौ एम जी की टैबलेट है, तो उसका मैंने यहाँ पंद्रह परसेंट निकाला तो फोर्टी फाइव एम जी निकला, यानी कि अब जो हमारी टैबलेट है जो तीन सौ एम जी वाली टैबलेट है उसमें या तो दो सौ पचपन एम जी से ऊपर का कोई ड्रग हो या फिर यहाँ पर तीन सौ पैंतालीस एम जी से कम का कोई ड्रग हो। तो इतना अगर चलेगा कोई टैबलेट में, अगर इससे कम ज़्यादा होता है तो वो चीज़ हमारी यहाँ पर जो है वैल्यूएबल नहीं रहेगी। तो इस तरह हम यहाँ पर जो है पहले यहाँ पर फाइंड आउट करते हैं। अब अगर किसी कारणवश ये दस टैबलेट हमारी इस टेस्ट में फेल हो जाती हैं तो जो बची हुई हमारी ट्वेंटी टैबलेट है उनके साथ हम यहाँ पर फिर से वो है सेम फंडा करेंगे। और सेम फंडा में क्या होगा यहाँ पर कि अगर हमारी वही जो हमने यहाँ पर किया था नौ टैबलेट यहाँ पर देखी जाएंगी, यहाँ पर फिर 20 जो हम टैबलेट करेंगे बाद में, तो इन 20 टैबलेट को भी हम यहाँ पर क्या देखते हैं, ये रेंज हमारी रहेगी 85 परसेंट से 115 परसेंट तक, यानी कि यहाँ पर सिर्फ 15 परसेंट का वेरिएशन मिलेगा। और अब यहाँ पर मतलब कोई छूट नहीं है। अब अगर इसको फेल करते हैं तो फिर टैबलेट के पूरे बैच को हम यहाँ पर फेल कर देंगे और वापस भेज देंगे कि भाई ले जाओ और इसको दोबारा जो है इवेल्युएट वगैरह करके लाओ। तो इस तरह हम जो है सारी चीज़ें यहाँ पर देखते हैं। तो ये हमारा यहाँ पर हो गया कंटेंट यूनिफॉर्मिटी वाला टेस्ट। अब हमारे दो सबसे मेन टेस्ट रह जाते हैं, एक हमारा आता है यहाँ पर Dissolution टेस्ट और एक हमारे यहाँ पर आता है डिसइंटीग्रेशन टेस्ट। तो चलिए एक एक करके समझते हैं। तो पहले हम जो अपने डिसइंटीग्रेशन वाले टेस्ट को समझेंगे, क्योंकि ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट तो दोनों ही है, लेकिन पहले हमारा डिसइंटीग्रेट होता है पेट में जाके टैबलेट, देन वो जो है डिसॉल्व होती है। तो पहले हम समझते हैं अपना डिसइंटीग्रेशन टेस्ट। तो देखो सबसे पहले हमें समझना है कि आखिर ये डिसइंटीग्रेशन होता क्या है। तो देखो सिंपल फंडा क्या है कि जब हम कोई भी टैबलेट वगैरह खा लेते हैं तो हमारे पेट में जाएगी, और पेट में जाने के बाद जो हमारी टैबलेट है वो हमारी स्मॉल पार्टिकल्स में क्या होगी, ब्रेक डाउन होगी, क्योंकि ये जरूरी है। मान लो कोई टैबलेट है वो हमारी छोटे छोटे पार्ट्स में जब टूट जाएगी, उसके बाद वो हमारे जो पेट का फ्लूइड है, गैस्ट्रिक फ्लूइड है या स्मॉल इंटेस्टाइन का जो फ्लूइड है उसमें जाके और वहां जाके मिक्स होगी, तब एक सॉल्यूशन फॉर्म में कन्वर्ट होगी और देन ये हमारी क्या होगी, फिर एब्जॉर्ब होगी। क्योंकि सूखी टैबलेट तो भाई आपको पता पाउडर फॉर्म वाले तो किसी आ, हमारी वेसल्स वगैरह को क्रॉस करेंगे नहीं, एक सॉल्यूशन फॉर्म में होगी तभी वो चीज़ हमारी क्रॉस करेगी। तो ये चीज़ हमारी डिसइंटीग्रेशन कहलाती है, large particle to small particle breakdown, ठीक है। उसके बाद जितना टाइम किसी टैबलेट को लगता है डिसइंटीग्रेट होने में, वो टाइम हमारा कहलाता है डिसइंटीग्रेशन टाइम। तो ये दोनों फंडे आप समझ गए होंगे। अब हम समझते हैं कि ये जो पूरा फंडा है हम इसको करते क्या हैं, ये भी आप समझ गए। इससे हम पता लगाते हैं कि कोई भी जो हमारी टैबलेट है वो हमारी पेट में जाके कितनी जल्दी डिसइंटीग्रेट होगी, और अगर वो टाइम से डिसइंटीग्रेट नहीं हो रही है तो उस टैबलेट को हम वापस भेजेंगे और भाई दोबारा इसका जो है इवैल्यूएशन वगैरह करवाएंगे, दोबारा इसको जो है प्रोडक्शन करवाएंगे। तो इसलिए हम जो है Disintegration टेस्ट को करते हैं। अब समझते हैं कैसे होता है क्या। तो पहले हम समझते हैं इसका अपरेटस, फिर हम जो है इसी में इसकी जो है वर्किंग समझ लेंगे। तो इसका डायग्राम यहाँ मैंने अभी बना नहीं पाया, मैं आपको इसी में दिखा देता हूँ। तो देखो इस तरह का होता है कुछ इसका डायग्राम, आपने लैब वगैरह में पूरा का पूरा इसको देखा होगा किस तरह हमारा ये पूरा डायग्राम होता है। अब इसकी कहानी समझो क्या होता है। तो देखो नीचे आपको यहाँ पे जो दिख रहे होंगे ये इसका पावर ऑन बटन है, और यहाँ टेम्परेचर वगैरह होता है, ये दिख रहा होगा टेम्परेचर है, बाकी इसकी कुछ रीडिंग है, स्पीड वगैरह, ये सारे मेंटेन करने के लिए। फिर यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये हमारा प्रेजेंट होता है एक वाटर बाथ, और वाटर बाथ में यहाँ पर मार्क लगे होते हैं इस तरह से, तो हम इसी के अकॉर्डिंग जो है इसमें वाटर को अपना फिल करते हैं। और इसमें वाटर बाथ में देखो यहाँ पर क्या है, गीजर लगा हुआ जो इस पानी को गर्म करेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर दो आपको इस तरह की पूरी चीजें दिख रही होंगी खाली वाली, इसमें बीकर हमारे दो रखे जाते हैं, आपको मैं आपको बता दूंगा कैसे। और यहाँ पर ये हमारे थर्मामीटर इसके साइड में लगे होते हैं, ये आपको दिख रहे होंगे। थर्मामीटर क्या करेंगे, इस वाटर के टेम्परेचर को मेंटेन कर, मतलब बताते हैं कितना हो गया कैसे, जिससे हम इस टेम्परेचर को मतलब मेंटेन कर सके। तो ये पूरी की पूरी इसमें कंस्ट्रक्शन होती है, क्या क्या चीजें होती हैं, कैसे होती हैं। अब इसमें एक हमारी बास्केट रैक प्रेजेंट होती है।
तो देखो यहाँ पर जो आपको ये दिख रहा होगा, ये जो चीज़ है यहाँ पर हमारी प्रेजेंट होती है बास्केट रैक। अब बास्केट रैक हमारी कुछ इस तरह की होती है, यहाँ पर ये छह हमारे इसमें टेस्ट ट्यूब की तरह मतलब प्रेजेंट होते हैं, आपको दिख रहे होंगे छह टेस्ट ट्यूब होती हैं। और ये टेस्ट ट्यूब होती है वो नीचे से हमारी ओपन होती है। कैसे? हमारे इस तरह की मतलब नीचे पूरा मतलब बंद नहीं होता, क्लोज सरफेस नहीं होता, इस तरह का सरफेस होता है मैश साइज। और ये हमारे दस नंबर के मतलब सीव होते हैं, यहाँ पर मैश साइज दस नंबर होता है, इस तरह के ये हमारे यहाँ प्रेजेंट होते हैं। अब यहाँ पर देखो ये हमारा पूरा हो गया। अब यहाँ पर समझो कि वर्किंग और ये सारे के सारे काम कैसे होते हैं यहाँ पर। तो पहले हम क्या करेंगे, जो हमारे ये आपको दिख रहा होगा बास्केट रैक बोलते हैं इसको, जिसमें हमारी ये छह टेस्ट ट्यूब लगी हुई है नीचे से खाली वाली, इसको हम अपने इस हज़ार एमएल वाले बीकर में मतलब एक तरह से यहाँ फिट कर देते हैं। वैसे तो ये चीज़ हमारी इसमें फिट होती है, तो इस बीकर के अंदर हम इसको फिट करते हैं। फिर ये बीकर को जो हज़ार एमएल का बीकर है इसको हम इसके अंदर यहाँ फिट कर देते हैं। तो आपको दिख रहा होगा ये जो बीकर लगा हुआ पूरा हज़ार एमएल वाला, और यहाँ पर ये बीकर लगा हुआ बोरोसिल लिखा है, तो ये हमारे दोनों बीकर हैं, इसको हम इसके अंदर यहाँ पर फिट कर देते हैं। उसके बाद क्या करते हैं हम, जो हमारे ये आपको दिख रहा होगा वाटर बाथ, यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसके टेम्परेचर को मेंटेन करेंगे, यानी कि हम इसको अब गर्म करना शुरू कर देंगे, चालू कर देंगे। और ये लगभग हम कितना गर्म करते हैं, 37 डिग्री सेल्सियस, क्योंकि यही जो स्टमक हमारा जो पेट वगैरह के अंदर जो टेम्परेचर होता है वो लगभग इतना ही होता है, तो इसलिए हम यहाँ पर जो है टेम्परेचर इसको मेंटेन करते हैं। अब यहाँ पर एक चीज़ और है, जो आपको बीकर दिख रहा होगा, इसके अंदर भी हम जो है अपना तीन चीज़ों को मतलब यहाँ पे हम फिल कर सकते हैं। या तो हम यहाँ पर अपना पानी डाल दें भाई जो हमारा वाटर है, या फिर हम यहाँ पर फॉस्फेट बफर का यूज़ करते हैं क्योंकि वो हमारे मतलब थोड़ा पीएच को मेंटेन करती है, या फिर हम यहाँ पर थोड़ा बहुत जो है zero point one N H C L मिला सकते हैं। एच सी एल मतलब ये आपको पता होगा पेट में भाई एसिड एच सी एल होता है, तो इससे हमारा थोड़ा सा जो है एसिडिक एनवायरनमेंट जनरेट होता है, तो इसलिए हम यहाँ पर इस तरह के फ्लूइड मिला सकते हैं। लेकिन मोस्टली जो हम पानी के साथ ही कर लेते हैं, डिस्टिल वाटर, जिससे ज़्यादा मतलब प्रॉब्लम ना हो भाई, पानी के साथ थोड़ा टाइम वगैरह भी हमारा मैनेज हो जाता है। तो यहाँ पर हम जो अपना पानी फिल कर लेते हैं। अब यहाँ पर आगे की कहानी समझो, ये आपको जो छह टेस्ट ट्यूब दिख रही थी, यहाँ नहीं दिखेंगे, देखो ये आपको दिख रही होगी, तो इन छह की छह टेस्ट ट्यूब में तो अब जो हमारी ये बास्केट रैक है इसके अंदर हम क्या करेंगे, अपनी छह की छह टैबलेट यहाँ पर रख देते हैं। हमने छह टैबलेट यहाँ पर रख दी और इन्हीं के शेप का एक हमारे यहाँ पर प्रेजेंट होता है इस तरह की डिस्क शेप में, तो वो क्या करते हैं, वो हम इसके ऊपर से रख देंगे तो वो इसको कवर कर देगा, यानी कि हमने यहाँ पर ये कर दिया। फिर हम इसको क्या करेंगे, यहाँ पर फिल कर देंगे और जब इसको फिल पूरा हो जाएगा then हम जो है यहाँ पर इस पर आ जाते हैं वापस। तो अब ये कहानी कैसे करता है इसको समझो। देखो हमने यह सारी टैबलेट रख दी इस बास्केट रैक में और ये हमने यहाँ फिल कर दी और नीचे से हमारा देखो आपको पता है ये हमारा इस तरह का मेस है, तो पानी जो हमारा होगा वो इसमें ऊपर भी जाएगा, पानी ऊपर जाएगा और ऊपर से हमने यहाँ पर लगा दिया ये अपने जो इसके कवर होते हैं, कवर यानी कि टैबलेट हमारी रहेगी वो हम इन दोनों चीज़ों के बीच में रहेगी। अब ये जो इसका डायरेक्शन होता है मूवमेंट, यानी कि हम जिसको चालू करेंगे तो ये चीज़ हमारी ऊपर नीचे ऊपर नीचे इस तरह से इनकी जो है मूवमेंट होती है, यानी कि एक बार ये ऊपर जाएगा फिर नीचे जाएगा, ऊपर जाएगा फिर नीचे जाएगा, और इस तरह ये जो है अपनी सारी की सारी मूवमेंट यहाँ पर दिखाते हैं। थोड़ा लाइट करता हूँ। तो ये जब हमारे अप डाउन डायरेक्शन में जाएंगे तो देखो एक्चुअल में हो क्या रहा है, आप यहाँ पे समझो। हमारी टैबलेट इसके अंदर है, सिंपल बात है, पानी नीचे से जाएगा तो वो इस टैबलेट के ऊपर थोड़ा सा प्रेशर लगाएगा, ऊपर गई, ऊपर हमारा ये कवर है तो कवर जो है वो इसको बाहर नहीं निकलने देगा, बल्कि थोड़ा सा हमारा कवर भी इसके ऊपर थोड़ा सा प्रेशर लगाएगा।
तो अब इससे क्या होगा कि देखो यहाँ से भी प्रेशर लग रहा है, यहाँ से भी लग रहा है, तो इसी तरह की कुछ मूवमेंट, इसको हम एजिटेशन एक तरह से बोल सकते हैं, थरथराहट वगैरह, इसी तरह की मूवमेंट हमारे स्टमक में होती है, पेट में। तो जब ये हमारी होगी तो यहाँ पर टैबलेट हमारी क्या होगी, धीरे धीरे हमारी टूटनी बिखरनी शुरू हो जाएगी, क्योंकि ऊपर से भी थोड़ा सा प्रेशर लग रहा है और नीचे से पानी का यानी कि जो हमारा फ्लूइड है उसका भी यहाँ पर प्रेशर लग रहा है। तो जब हमारी यहाँ पर आपको दिखेगी, यहाँ पर डायरेक्शन क्या होगी, ऊपर नीचे ऊपर नीचे ये होगा, पानी का थोड़ा प्रेशर लगेगा उसका लगेगा, तो टैबलेट हमारी जो है टूटना शुरू हो जाएगी, धीरे धीरे हमारी टैबलेट टूटना शुरू हो जाएगी। तो जब टैबलेट हमारी छः की छः टैबलेट पूरी टूट जाती है, उस वाले टाइम को हम क्या करेंगे, यहाँ पे अपना नोट डाउन कर लेते हैं। एक चीज़ और, जो हमारी ये मूवमेंट हो रही है आपको ये दिख रही होगी, ये हमारी एक मिनट में तीस बार होती है। कितनी बार? थर्टी बार होती है। ये कुछ छोटी मोटी बातें होती हैं, ये कभी मतलब जीपैट या कॉम्पिटिशन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो इनको भी आपको जो है ध्यान में रखना है, ठीक है। तो इस तरह ये हमारी पूरी मूव करती है, तीस बार हमारी रोटेशन होती है, और जब हमारी ये टैबलेट पूरी की पूरी मतलब टूट जाती है, उस टाइम को हम यहाँ पर क्या करते हैं, अपना नोट डाउन कर लेते हैं। Then हम जो है उसको यहाँ पर स्टैंडर्ड के द्वारा मिलाते हैं। अब आपको पता है ये हमारा एक ऑफिशियल टेस्ट है, तो यहाँ पर हमारी इसकी पूरी की पूरी रीडिंग दी हुई है, बस आपको जो है इससे मिलाना है। अगर इसको ये पास करते हैं तो भाई आपका टेस्ट पास है, अगर ये इसको पास नहीं करते तो आपका टेस्ट जो है वो फेल हो जाएगा। अब मिलाते हैं कैसे, तो जो हमारी अनकोटेड टैबलेट है, अनकोटेड आपको पता है भाई कोई कोटिंग वगैरह होगी नहीं, तो उनको हमारा जो है पंद्रह मिनट से ज़्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए डिसइंटीग्रेशन में, क्योंकि वो जानी ही जाती हैं रैपिड डिसइंटीग्रेशन के लिए। तो अगर अनकोटेड टैबलेट को उससे ज़्यादा टाइम लगता है तो वो चीज़ हमारी यहाँ पर फेल हो जाती है। फिर हमारी आती है शुगर कोटेड, तो आपको पता है शुगर की एक मोटी सी लेयर चढ़ जाती है हमारी टैबलेट के ऊपर, तो वो चीज़ हमारी उसको डिसइंटीग्रेशन को टाइम को इंक्रीज करेगी। तो इसके लिए हमें एक घंटा मिलता है कि अगर एक घंटे के अंदर हमारी ये टैबलेट शुगर कोटेड वाली है ये डिसइंटीग्रेट हो जाती है तो ठीक है, अगर नहीं होती तो ये चीज़ हमारी फेल हो जाएगी। Then हमारी फिल्म कोटेड वाली है, तो फिल्म कोटेड हमारी अनकोटेड से तो ज़्यादा होती है, लेकिन वही शुगर से थोड़ी सी कम पतली होती है इसमें फिल्म। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पे हमें थर्टी मिनट लगते हैं, यानी कि तीस मिनट के अंदर अगर हमारी फिल्म कोटेड डिसइंटीग्रेट हो जाती है तो ठीक है, वरना ये हमारा फेल हो जाएगा। Then हमारी एंट्री कोटेड, तो आपको पता है ये सबसे ज़्यादा टाइम लेंगी, क्योंकि ये हमारे स्टमक में जाकर रिलीज नहीं होती, ये हमारी ब्रेकडाउन कहाँ पे होंगी, हमारे इंटेस्टाइन में जाके। तो इनके लिए हमें टाइम लगभग एक से दो घंटे का मिलता है। अगर इस बीच में ये हमारी डिसइंटीग्रेट हो जाती है तब ठीक है, वरना ये भी हमारा फेल हो जाएगा। तो इस तरह हम जो अपने डिसइंटीग्रेशन टेस्ट को पूरा परफॉर्म करते हैं। I hope आप लोग ये पूरा का पूरा फंडा समझ गए होंगे, कैसे करते हैं, क्या करते हैं, और ये सारे के सारे अपरेटस आप समझ गए होंगे। अब हम अपना नेक्स्ट टेस्ट देखते हैं, अपना dissolution test. तो ये हमारा लास्ट टेस्ट है, उसके बाद हमारी जो यूनिट है टैबलेट वाली वो एकदम हमारे चैप्टर मतलब कंप्लीट हो जाएगा। तो समझते हैं क्या, तो ये भी एक हमारा ऑफिशियल टेस्ट है, तो भाई इसकी भी रीडिंग वगैरह हमारी पहले से फिक्स है। अब यहाँ पर क्या होता है, तो इसको आप समझो। तो देखो Dissolution आपको पहले से पता है क्या होता है। Dissolution मतलब क्या है, जब हमारे जो टैबलेट वगैरह है ये हमारे छोटे छोटे पार्ट्स में कन्वर्ट हुई, उसके बाद वो हमारी इसके अंदर जो सॉल्यूशन के अंदर जाके मिक्स हो रही है, ड्रग को अपने रिलीज कर रही है, वो चीज़ हमारी Dissolution कहलाती है। और उसी को हम चेकआउट करते हैं। क्यों, जब हम कोई टैबलेट वगैरह खाएंगे भाई हमारे पेट में जाएगी, और पेट में जाके जब तक वो किसी सॉल्यूशन के फॉर्म में कन्वर्ट नहीं होगी, अपने ड्रग को किसी सॉल्यूशन में रिलीज नहीं करेगी, तब तक भाई उसका कोई फायदा नहीं है, क्योंकि तब तक वो हमारी बॉडी में जाके असर नहीं दिखाएगी। तो इसलिए उसका Dissolution होना भी बहुत ज़्यादा जरूरी होता है।
इसीलिए हम यहाँ पर अप्लाई करते हैं Dissolution टेस्ट। ये हमको बताएगा कि कोई टैबलेट हमारी डिसॉल्व हो रही है कि नहीं हो रही है, कितना टाइम है, कैसे टाइम है, और अगर वो हमारी पास होती है तो हम उस टैबलेट को आगे भेजेंगे, वरना वो टैबलेट फिर से हमारी जो है वापस प्रोडक्शन में चली जाएगी। तो ये सब बातों का हम यहाँ ध्यान रखते हैं। तो आप समझ गए कैसे होता है, क्या होता है। अब हम समझते हैं इसके अपरेटस के बारे में, then हम जो इसके आगे की कहानी समझेंगे। तो यहाँ ये कुछ हमारा इस तरह का देखने में आपको मिलेगा। ये पूरा का पूरा हमारा वाटर बाथ है, मतलब इसके अंदर हमारा पानी फिल होता है या आप कोई भी मतलब अपना फ्लूइड वगैरह फिल कर सकते हो। और यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे ये हमारे कुछ इस तरह के सिलेंड्रिकल वेसल्स प्रेजेंट होते हैं, लगभग आठ होते हैं हमारे, थोड़े थोड़े वेरी भी कर जाते हैं आजकल, मतलब लेटेस्ट लेटेस्ट डिजाइनें आ रही हैं। और ये हमारे नंबर्स वगैरह जो हमारे इसके टेम्परेचर और आरपीएम वगैरह इन सबको जो है मेंटेन करती है, ठीक है। और यहाँ पर आपको दिख रही होगी इसके अंदर ये हमारी चीज़ें पड़ी हैं। अब ये चीज़ क्या है, तो इसके लिए आप पहले ये समझो कि जो आपको यहाँ दिख रहा होगा तो ये जो हमारे पूरा का मेन एरिया है, यहाँ पर हमारे, मैं आप यहाँ बना देता हूँ, ये है। तो यहाँ पर टोटल हमारे जो है चार इस तरह के आपको छेद मिलेंगे या होल मिलेंगे जिसके थ्रू हमारी गाड़ी चलती है। अब होता क्या है, तो देखो एक जो होल है इसमें हमारा प्रेजेंट होता है थर्मामीटर। थर्मामीटर क्या करेगा, इसके टेम्परेचर को बताएगा कितना है कैसा है। एक जो होल है इसके अंदर हमारा साफ्ट प्रेजेंट होता है। साफ्ट मतलब ये आपको दिख रहे होंगे जो ये लटके हुए ये हमारे रोटेशन के लिए। और ये जो दोनों चीज़ें हैं इसमें हम क्या करेंगे, एक में सैंपल डालेंगे, एक में सैंपल निकालेंगे, तो इसलिए ये चीज़ें हमारी यहाँ पर तैयार रहती हैं। अब देखो होता क्या है, तो देखो पहले आप समझो साफ्ट की कहानी। तो यहाँ पे जो आपको दिख रहा होगा साफ्ट, तो ये हमारे दो तरह के होते हैं, एक हमारा होता है बास्केट टाइप, एक हमारा होता है पेडल टाइप। अब इसकी वजह से क्या है कि यहाँ पर ये टाइप वन और टाइप टू दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाते हैं। अब इसका फर्क क्या है, तो देखो अगर कोई बास्केट टाइप है तो यहाँ पर जो हमारी टैबलेट हम रखेंगे, प्लेस करेंगे, वो हम इस बास्केट के अंदर रख देते हैं। और जो हमारे पेडल टाइप होते हैं तो इसमें हम टैबलेट क्या रखते हैं, अपने नीचे यहाँ पे रख देते हैं। अब इसमें ये क्या होगा, रोटेट हमारी ऐसे करेगी, ये भी हमारी रोटेट करेगी, बस प्लेस इनकी अलग अलग है। और जो हमारा इंडियन फार्माकोपिया है उसके अकॉर्डिंग पेडल टाइप को हमने पहला माना है और बास्केट को दूसरा। बाकी जो हमारे और हो गए बीएसपी यूएसपी, तो इसके अकॉर्डिंग हमारा बास्केट पहला टाइप है और पेडल सेकंड टाइप है। तो हम भाई आईपी को मानेंगे तो हमारे लिए पहला कौन सा है, पेडल टाइप है। और यूज भी मोस्टली हमारा जो है पेडल टाइप वाला किया जाता है। यहाँ भी हमने पेडल टाइप वाला अपना जो है Dissolution अपरेटस पूरा का पूरा लिया है। तो इस तरह का आपको मिल जाएगा, आप अपनी लैब वगैरह में देखेंगे सारा आपको जो है इस तरह का पूरा का पूरा फंडा मिल जाता है। अब समझते हैं हम इसका प्रोसीजर कैसे काम करता है, क्या काम करता है। तो देखो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो हमारा ये आपको दिख रहा होगा ये सिलेंड्रिकल वेसल्स है, तो ये हमारा हज़ार एम एल का होता है, मतलब पूरा का पूरा। तो इसमें हज़ार एम एल हम क्या करेंगे, अपना कोई मीडियम भर देंगे। अब वो मीडियम या तो डिस्टिल वाटर होगा या फिर zero point one S C L होगा या फिर हमारा फॉस्फेट बफर होगा। तो ये सब आपको पता है भाई, गैस्ट्रिक फ्लूइड, इंटेस्टाइनल फ्लूइड, इन सबको जनरेट करने के लिए होते हैं। इसको हम यहाँ भर देंगे। फिर इसको हम क्या करेंगे, ये हमारा पूरा वाटर बाथ है, इसके अंदर हम इसको इमर्स कर देंगे, यानी कि रख देंगे। जब हमारा ये इसमें पूरा का पूरा हो जाता है उसके बाद हम क्या करते हैं, जो आपको दिख रही होगी तो यहाँ पे टोटल ये एक टैबलेट, मतलब एक वेसल्स में हम एक टैबलेट डालते हैं। तो हमने मान लो यहाँ पर छह वेसल्स अपने भर दिए छह टैबलेट के साथ, तो हमने यहाँ पर छह टैबलेट अपनी इसके अंदर भर दी। उसके बाद हम इसको चालू करेंगे और चालू करने के बाद आपको पता है क्या होगा, यहाँ पर यहाँ पर लगभग 50 से 100 आरपीएम। वैसे तो ये हमारा मतलब tablet tablet डिपेंड करता है, लेकिन हमारे अकॉर्डिंग देखा जाए तो लगभग 100 आरपीएम जितनी स्पीड हम यहाँ पर रखेंगे इनके रोटेशन की, जो हमारे ये पैडल रोटेट करेंगे इन चीज़ों की, यहाँ पर हम सौ आरपीएम करीब रखते हैं, 100 राउंड पर मिनट, ठीक है। तो जब हमारा ये रोटेट होने लगेगा फिर कुछ टाइम बाद, अब ये हमारा जो है ड्रग टू ड्रग डिपेंड करता है, लेकिन एवरेज हम जैसे ले लेते हैं, कोई ड्रग के लिए हमारा ये पंद्रह मिनट होता है टाइम, कोई ड्रग के लिए हमारा ये एक आवर होता है। आप कह रहे होंगे क्या हो रहा है भाई एक आवर पंद्रह मिनट, तो समझो थोड़ा सा सब्र करो क्या होता है यहाँ पर कि देखो जब हमने यहाँ टैबलेट डाली, ये हमारी रोटेट हो रही है, तो भाई रोटेट होगा तो फ्लूइड भी हमारा रोटेट होगा। तो अब इससे क्या होगा कि जो हमारी टैबलेट है वो हमारी यहाँ पर धीरे धीरे डिजोल्व होना शुरू हो जाएगी। अब इसको आप कैसे समझोगे, तो मान लो आपने यहाँ पर एक गिलास दूध लिया और दूध के अंदर आपने यहाँ पे चीनी डाल दी। अब आप क्या करोगे, चीनी हमारी धीरे धीरे डिजोल्व होगी, लेकिन आप क्या करते हैं, यहाँ चम्मच डाल के इसको हम घुला मतलब घुमाना शुरू कर देते हैं। इससे क्या होगा, अब जो चीनी के पार्टिकल्स हैं वो हमारे धीरे धीरे इसके अंदर डिजोल्व होना शुरू हो जाएंगे और जब हमारे ये पूरे डिजोल्व हो जाएंगे हमारा दूध जो है मीठा हो जाता है। सिंपल फंडा, वही सेम फंडा यहाँ पर अप्लाई किया गया और कुछ भी अलग नहीं है। टैबलेट हमने यहाँ नीचे डाल दी, एक एक सब में छः हमने भर दिए, फिर हम इसको रोटेट कर रहे हैं, रोटेट हो रहा है तो भाई फ्लूइड ये सब घूम रहा है, तो हमारी टैबलेट जो है वो अब धीरे धीरे डिजोल्व होना शुरू हो जाएगी। तो बस अब हमको वही चेक करना है कि हमारी टैबलेट कितनी डिजोल्व हुई, कितनी डिजोल्व नहीं हुई। तो हम क्या करते हैं, मान लो हमने एवरेज टाइम ले, वैसे सबके लिए अलग है, मान लो हमने एक, एक घंटे का मतलब एवरेज टाइम ले लिया। अब हम क्या करेंगे, एक घंटे बाद इसमें से मान लो जो हमारे ये छः के छः हैं, इसमें से हम क्या करेंगे, दस एम एल हमने सैंपल निकाला, वैसे पाँच से दस होता है, हमने मान लो दस एम एल सैंपल निकाला, तो हमने यहाँ से जो है दस एम एल सैंपल निकाला और उसके बाद जो इसमें हमारा dissolution मीडियम था, लेट करो हमारा अगर यहाँ पे वाटर था तो हम इसको फिर से जो है दस एम एल पानी के साथ भर देंगे, क्योंकि भाई वो नहीं होना चाहिए कि हमने सैंपल कम कर दिया, जितना हम निकालेंगे उतना हम इसमें फिर से भर देंगे। तो हमने यहाँ पे मान लो दस एम एल सैंपल निकाला, फिर इसको हम कहाँ भेजेंगे, इसको हम अपने एनालाइज करने के लिए भेजेंगे, कहाँ पे, हमारी यूवी स्पेक्ट्रोस्कोपी हो गई या और कहीं, और वहाँ जाके हम इसमें मीजर करते हैं कि जो हमारा दस एम एल, ये हमारा दस एम एल सैंपल है, इसके अंदर हमारा ड्रग कंटेंट कितना है, यानी कि जो आपको याद होगा यूनिफॉर्मिटी वाला कंसेप्ट, उसी तरह का हमारा कुछ होता है। तो अब हम यहाँ पर मैच करेंगे कि हमारा इसके अंदर ड्रग कंटेंट कितना है, उसको हम यहाँ पर मिक्स करेंगे। उसके बाद यहाँ पर क्या करते हैं, वापस एक घंटे बाद या जो भी हमारा टाइम है उसके बाद हम फिर से दस एम एल निकालेंगे, फिर से दस एम एल इसमें बाकी डाल देंगे। तो इस तरह हम जो है यहाँ पे लगभग जो है पाँच से छः बार या उससे ज़्यादा बार भी हम इस टेस्ट को पूरा अप्लाई करते हैं। उसके बाद हमारे पास क्या होती है, रीडिंग्स होती हैं, यानी कि यहाँ हम देख चुके हैं कि हमारा हर टेस्ट में ड्रग कंटेंट कितना आ रहा है, कितना नहीं आ रहा है। तो ये सब काम हम कर लेते हैं पूरा पूरा। उसके बाद हम अब इसको स्टैंडर्ड के साथ मिलाते हैं। तो अब देखो कि ये टेस्ट हमारा पास और फेल कब होता है, कैसे होता है। तो हमने क्या किया था कि हमने यहाँ पर अपने हर एक ड्रग को जो हम यहाँ पे ले रहे थे सैंपल, फिर हमने उसमें ड्रग कंटेंट देखा था कि कितना हमारा उसमें ड्रग प्रेजेंट है। फिर हम उसको मैच कैसे करेंगे, तो जो हमने सबसे पहले छह टैबलेट ली थी तो उसको हम यहाँ पे मिलाते हैं क्यू वैल्यू के साथ। अब ये क्यू क्या है, मोनोग्राफ टोलरेंस रिपोर्ट, यानी कि यहाँ पर हमने क्या किया, जो हम मैंने आपको पहले मोनोग्राफ बताया था जिसमें हमारा स्टैंडर्ड वैल्यू सारी लिखी होती है, तो उसमें एक वैल्यू लिखी होगी क्यू नाम की, जो हमारी फिक्स होगी हर ड्रग के लिए अलग अलग, कि भाई इसमें इतना ड्रग कंटेंट मिनिमम होना ही होना चाहिए, तो वो हमारा फिक्स है। फिर जब हमने पहले छः टैबलेट का टेस्ट किया तो वो हमारी इस क्यू वैल्यू से या उससे मतलब उसके बराबर हो या उससे पाँच परसेंट हमारी ऊपर हो, यानी कि ड्रग कंटेंट जो हमारा हो वो इससे पाँच परसेंट ज़्यादा होना चाहिए, कम ना दिखाई, तब तो ये टेस्ट हमारा पास है। लेकिन अगर ऐसा होता है तो फेल है। नहीं समझे कोई बात नहीं, ऐसा समझो मान लो हमारी कोई टैबलेट है डोलो छः सौ पचास एम जी है, ठीक है। अब इसमें हमारी 600 सौ एम जी जो हमारी चीज़ है यहाँ पर, इसकी मान लो मिनिमम इन्होंने वैल्यू रख दी, तो अब हमको क्या करना है, 600 सौ एम जी है तो यहाँ पर 600 सौ एम जी से ऊपर ही होनी चाहिए वैल्यू, यानी कि 600 सौ एम जी से साढ़े छः सौ एम जी के बीच होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि 600 से कम होगी, अगर 600 सौ एम जी से कम उसमें ड्रग कंटेंट होगा तो वो हमारा टेस्ट क्या हो जाएगा, फेल हो जाएगा। तो ये हमारा मान लो आप स्टेज वन वाली कंडीशन है, यानी कि अगर ये कंडीशन इसको पास करता है, छह सौ एम जी से ऊपर ड्रग है तो पास हो गया, अगर इससे नीचे तो हमारी ये कंडीशन फेल हो जाएगी। अब अगर ये चैनल फेल हो जाती है तो हम क्या करते हैं, फिर से हम अपनी अगेन छः टैबलेट्स को लेंगे और फिर से हम जो है इस सेम टेस्ट को जो अभी सारा प्रोसीजर किया था इसको हम फिर से जो है अप्लाई करते हैं। तो जो हमने सेकंड बार में छह टैबलेट और की हैं उनका भी सेम फंडा होता है कि उनकी जो वैल्यू है वो हमारी क्यू से अब तो बिल्कुल ज़्यादा होनी चाहिए, या उसके बराबर हो या ज़्यादा हो, मतलब कम नहीं होनी चाहिए। और एक दो टैबलेट, जैसे आपको पता भी एक दो तो यहाँ पे हो जाता है, तो उन्होंने बोला और एक आध कंडीशन में क्या हो सकता है, जो क्यू है उससे एक आध टैबलेट पंद्रह परसेंट के कम पे हो सकती है, यानी कि एक उन्होंने यहाँ पे हमें गैप भी दे दिया। तो इस तरह हमारी ये अप्लाई है। अब अगर इसको पास करती है तो हमारी टैबलेट ठीक है, बैच पास है, अगर नहीं करते, अगर ये भी फेल हो जाता है तो अगेन हम क्या करते हैं कि अब हम यहाँ पर लेते हैं अपनी ट्वेल्व टैबलेट्स और इन ट्वेल्व टैबलेट्स का भी हम सेम टेस्ट करते हैं जो हमने तब किया था। अब इसके बाद हम यहाँ पर टोटल वैल्यू निकालते हैं, यानी कि जो हमारी टोटल चौबीस टैबलेट हो गई यहाँ पर, तो उन चौबीस में से सिर्फ दो टैबलेट के लिए माफ़ी होती है कि वो हमारी क्यू is equal to मतलब माइनस पंद्रह परसेंट तक हमारे ड्रग कंटेंट को Cover करें, लेकिन जो बाकी की बाईस टैबलेट हैं वो हमारी या तो क्यू के बराबर हो या उससे ज़्यादा हो। ये कंडीशन जो हमारी पहले थी, यानी कि जो हमारी टॉलरेंस रिपोर्ट है या तो उसके बराबर हो या उससे ज़्यादा ही ड्रग हमारा थोड़ा सा कंटेंट करें, कम ड्रग कंटेंट ना करें। तो इस तरह अगर ये अप्लाई को करती हैं तो हमारा वो पास है, नहीं करती हैं तो ये सारी चीज़ हमारी फेल हो जाती है। और बाकी उसके बाद क्या होता है आपको पता है, ड्रग हमारा दोबारा टैबलेट वगैरह बनने जाएगी। तो इस तरह ये पूरा का पूरा फंडा था। I hope आप लोग ये Dissolution वाला पूरा पार्ट समझ गए होंगे। अब आप बताइए वीडियो आपको कैसी लगी, क्योंकि सारे के सारे टेस्ट हमने एक में अप्लाई कर दिए हैं और दो टेस्ट आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, डिसइंटीग्रेशन Dissolution वाला। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। नोट्स वगैरह आपको जो कुछ भी चाहिए होगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में विजिट करना और वेबसाइट वगैरह आप विजिट करना। तो बस कमेंट करके बताइए, लाइक कीजिए इसको, हमें भी बताइए कितना आप पसंद करते हैं, कैसा लगा, और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए उन्हें भी इसका फ्री में प्रॉफिट मिल सके। तो बस मिलते हैं आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए friend thank you, take care and आप सभी लोग अपना और अपनी फैमिलीज का ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।